नमस्कार प्यारे बच्चों व मेरे अध्यापक साथियों, जैसा कि आप सब जानते हैं, अवसर ऐप पर विद्यार्थियों के असेसमेंट करवाए जाने हैं। अतः शिक्षकों एवं विद्यार्थियों को अवसर ऐप के प्रयोग से जुड़ा कोई भी प्रश्न बाकी नहीं रहना चाहिए। सबसे पहले आज इस वीडियो में हम बात करेंगे विद्यार्थियों के लिए कि विद्यार्थियों को अवसर ऐप पर कैसे लॉगिन करवाएं, विद्यार्थी एक्टिव सर्वे कैसे करें और विद्यार्थी एक्टिव असेसमेंट कैसे करें। तो आइए चलते हैं और इस वीडियो को शुरू करते हैं। बच्चों, अवसर ऐप के लिए सबसे पहले आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन होना अनिवार्य है। अपने एंड्रॉयड फ़ोन में आप सबसे पहले अवसर ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। अगर किसी बच्चे को अवसर ऐप डाउनलोड करनी नहीं आ रही है तो इस वीडियो के राइट साइड में ऊपर की ओर आई बटन को प्रेस करें और वहां दी गई वीडियो को देखें। ये हमारी अवसर ऐप की पहली वीडियो है जिसमें बताया गया है कि अवसर ऐप को किस प्रकार से डाउनलोड करना है। तो मैं आशा करता हूँ आप अब अवसर ऐप को आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। अवसर ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको अपनी ऐप्स में जाकर अवसर ऐप को ओपन करना है। तो आइए इसे ओपन करें। ये रहा अवसर ऐप और ये हमने ओपन किया। जैसा कि हमने बताया था, इस वीडियो में हम विद्यार्थियों को अवसर ऐप पर कैसे लॉगिन करवाएं और उनका एक्टिव सर्वे कैसे करें और एक्टिव असेसमेंट कैसे करें, तो ये सब अब हम इस ऐप पर करेंगे। तो आइए शुरू करें। ऊपर हमें यहाँ दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक है स्टूडेंट और एक है टीचर। विद्यार्थियों के लिए हमें करना है तो हम चूज़ करेंगे स्टूडेंट। तो सबसे पहले स्टूडेंट में है सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, तो डिस्ट्रिक्ट को हम सेलेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने डिस्ट्रिक्ट ली है फरीदाबाद। अब नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है हमारे पास ब्लॉक का, सेलेक्ट ब्लॉक। ब्लॉक को हम सेलेक्ट करते हैं बल्लभगढ़ फरीदाबाद अदर। तो ब्लॉक का हमने सेलेक्ट किया बल्लभगढ़। अब जो भी बल्लभगढ़ ब्लॉक के स्कूल हैं वो आपके यहाँ सेलेक्ट स्कूल में आ जाएंगे। आपका जो स्कूल है आप यहाँ चूज़ कर सकते हैं उसे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने यहाँ चूज़ किया ग्यारह दो सौ अट्ठाईस, जो कि है गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मुजेड़ी। तो ये हमने स्कूल सेलेक्ट कर लिया है। आगे है क्लास। तो जो भी बच्चा अपना लॉगिन करना चाहता है वो अपनी क्लास यहाँ चूज़ करे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने चूज़ किया यहाँ क्लास फाइव। उसके बाद है नेम। नेम में आप अपना नाम भरें। आपकी पूरी क्लास के जो नेम्स हैं वो यहाँ शो हो जाएंगे, उसमें से आप अपना नाम चूज़ करें। एज एन एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ चूज़ करता हूँ सोहेब खान, तो ये मैंने चूज़ किया। Now date of birth. अब सोहेब खान की डेट ऑफ बर्थ है फॉर एग्ज़ाम्पल एक जनवरी two zero zero nine, first Jan two zero zero nine. After date of birth now we have to press the continue button. तो इस कंटिन्यू को हमने प्रेस किया। इस पेज पर आप देख सकते हैं जिस भी बच्चे की हमने डिटेल्स फिल की उसका डैशबोर्ड यहाँ ओपन हो गया। सोहेब खान, ये उनका एस आर एन नंबर। उसके बाद है एक्टिव सर्वेज। एक्टिव सर्वे पर क्लिक करके आप यहाँ देख सकते हैं किस सब्जेक्ट का कौन सा टॉपिक एक्टिव है, यानी आपको अटेम्प्ट करना है। तो जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है वो यहाँ समझ सकते हैं कि किस प्रकार उसे हर दिन एक्टिव सर्वेज को करना है। अब यहाँ हमारे पास है मैथ्स का एक टॉपिक है एरिया एंड पेरीमीटर, और यहाँ हमारे पास राइट साइड में दिया गया है attempt now. Now we have to press this attempt now. Attempt now पर हम क्लिक करेंगे तो एक्टिव सर्वे जो है वो हमारे पास यहाँ ओपन हो चुका है मैथ्स का एरिया एंड पेरीमीटर का टॉपिक। तो उसमें हमारे पास कुछ क्वेश्चन है वो हमें अटेम्प्ट करने हैं, यानी बच्चों को, वो स्टूडेंट्स को अटेम्प्ट करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, वर्ग का परिमाप। तो वर्ग जो होता है वो चार गुना भुजा उसका परिमाप होता है। अगला सेकंड क्वेश्चन है, एक वर्गाकार कैरम बोर्ड का परिमाप 80 सेंटीमीटर है, इसका क्षेत्रफल कितना होगा? तो बच्चों वर्गाकार कैरम बोर्ड का परिमाप जो है वो 80 सेंटीमीटर है, तो उसकी भुजा होगी 20 सेंटीमीटर और 20 गुणा 20 400 वर्ग सेंटीमीटर। तो ये हो गया उसका आंसर। अगला है आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई। नेक्स्ट, एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप 27 है, तो इसकी प्रत्येक भुजा कितनी होगी? तो इसकी प्रत्येक भुजा होगी, इसको हम भाग कर देंगे तीन से, तीन निम सत्ताईस, नौ सेंटीमीटर। अगला है फिफ्थ क्वेश्चन, यदि किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा दो सेंटीमीटर बढ़ा दी जाए तो उसका परिमाप कितने सेंटीमीटर बढ़ जाएगा? तो बच्चों हर भुजा दो सेंटीमीटर बढ़ी है तो दो गुना चार आठ, आठ सेंटीमीटर उसका परिमाप बढ़ जाएगा। तो इस प्रकार से आपको ये सब करते हुए आपको यहाँ करना है सबमिट। इसको सर्वे सबमिट होने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा सर्वे सेव्ड सक्सेसफुली, ओके करें और ये जो एक्टिव सर्वे था वो आपका कंप्लीट हो चुका है। अब आप यहाँ से बैक कर सकते हैं। एक्टिव सर्वे के नीचे आप यहाँ तीन चार ऑप्शन देख सकते हैं। फर्स्ट है टीवी शेड्यूल। टीवी शेड्यूल में जाकर आप यहाँ अपने टॉपिक से रिलेटेड जो भी ब्रॉडकास्ट टाइमिंग है वो यहाँ देख सकते हैं। आइए इसे बैक करें। नेक्स्ट बटन जो है वो है हमारे पास असेसमेंट का। आइए असेसमेंट पर क्लिक करें। असेसमेंट पर क्लिक करने के बाद ये हमारे पास सब्जेक्ट्स ओपन हो गए हैं, इंग्लिश, ईवीएस और हिंदी। तो आइए हिंदी पर क्लिक करते हैं।
और देखते हैं असेसमेंट में क्या है। सर्च here, ये आपके पास यहाँ हिंदी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो है चैप्टर ओपन हो गए हैं। इसको हम क्लिक करते हैं, गांधी जी महान कैसे बने, स्टार्ट क्विज़। तो उस चैप्टर से रिलेटेड जो भी क्विज़ है वो आपकी यहाँ ओपन हो जाएगी। ये इसके क्वेश्चन आंसर्स हैं। जिस प्रकार हमने एक्टिव सर्वे किया था उसी प्रकार ये असेसमेंट है, आप इन्हें करके और इसे सबमिट कर सकते हैं। आइए बैक चलें। असेसमेंट के बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है हमारे पास वीडियोस। आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, आपके टॉपिक से रिलेटेड यहाँ आपको वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। आइए बैक करते हैं। टीवी शेड्यूल, असेसमेंट्स, वीडियोस और वीडियोस के बाद है लर्निंग मटेरियल। तो लर्निंग मटेरियल में जैसे ही हम क्लिक करेंगे यहाँ आपके पास वही सब्जेक्ट्स आ जाएंगे और उनसे रिलेटेड जो भी मटेरियल होगा जब हम सर्च करेंगे वो यहाँ आ जाएगा। अभी लर्निंग मटेरियल में ये कुछ शो नहीं कर रहा है। आइए बैक करें। तो बच्चों इस प्रकार आपको इस ऐप को यूज़ करना है। इस ऐप को आप डेली यूज़ करें, डेली इसे ओपन करें और जो भी एक्टिव सर्वेज हैं उन्हें आप डेली परफॉर्म करें। तो बच्चों आशा करता हूँ आपकी इस AVSAR App से रिलेटेड जो भी क्वेरी थी वो पूरी हो गई होगी, वो समझ आ गया होगा। तो इस ऐप को सभी बच्चे अपने फ़ोन में डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन दबाएं ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी जानकारी भरी वीडियोस मिलती रहें। इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों में शेयर करें ताकि उन्हें भी लॉगिन में या किसी असेसमेंट में कोई परेशानी ना हो। धन्यवाद।